हेलो नमस्कार, मेरा नाम है अविनाश और आप सभी का हमारे चैनल पे दोस्तों स्वागत है। Pakistan में इस समय हालात बहुत ही ज़्यादा बुरे हैं, लेकिन एसीसी की जो मीटिंग है वहां पे Pakistan जरूर बाजी मार रहा है। खबर यह है कि Najam Sethi जो कि पीसीबी के चेयरमैन साहब है, वो टस से मस नहीं हुए हैं और जरा सा भी झुकने के लिए तैयार नहीं है। दरअसल में इस समय एसीसी के प्रेसिडेंट है जय शाह और बातें ये चल रही है कि आ, Pakistan जो है वह किसी भी सूरत में Asia cup Pakistan में ही कराना चाहता है। इसके लिए Najam Sethi ने एसीसी से लड़ाई भी कर ली है और जरा सा भी झुकने के लिए तैयार नहीं है। हालांकि बीते दिनों कुछ खबर ये निकलकर सामने आई थी कि श्रीलंका बोर्ड और बांग्लादेश बोर्ड ने BCCI का समर्थन किया है, लेकिन आज जो खबर निकलकर सामने आई है उससे पता यह चल रहा है कि जो बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड है और श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड है वो सिर्फ और सिर्फ जो है न्यूट्रल वेन्यू जो दुबई में कराया जाना यूएई में चुना गया है उसके खिलाफ है। मतलब श्रीलंका और बांग्लादेश ने कहा है कि आपने जो हाइब्रिड मॉडल तैयार किया है, जो प्रपोजल आपने रखा है, उसमें हम लोग तैयार हैं, हमें खुशी है कि आपने ऐसा प्रपोजल रखा है, उस पर हमने हामी भी भर दी है, लेकिन कहा है कि यूएई में नहीं, क्योंकि सितंबर के महीने में यूएई में काफी ज्यादा गर्मियां पड़ती है, तो ऐसे में वियर एंड टीयर के चांसेस काफी ज्यादा होते हैं, खिलाड़ियों के लिए खेलना बड़ा मुश्किल होता है। आपको भी पता है कि गर्मी में जो है खिलाड़ी खेलने में बहुत ही ज्यादा उनको दिक्कतें होती है, कई लोग तो बेहोश होकर भी गिर पड़ते हैं, ऐसा कई बार देखने को भी मिला है। तो ऐसे में श्रीलंका और बांग्लादेश ने साफ तौर पे कहा है कि आप न्यूट्रल वेन्यू के तौर पे कोई और देश ले ले, कोई और जगह ले ले, हम वहां पर खेलने के लिए तैयार है, लेकिन ये जो Pakistan में Asia cup होने वाला है ये आपका होस्टिंग राइट्स है, आप अपने हक पे अड़े रहिए, आपको बिल्कुल हक है कि आप Pakistan में ही Asia cup कराएं। लेकिन जहां तक बात इंडिया की आ जाती है, अगर भारतीय टीम वहां पे नहीं जाती है तो हाइब्रिड मॉडल करे, लेकिन यूएई की जगह पे किसी और जगह पे जो है आप भारत का मैचेज आप करवा सकते हैं। ये कहा है बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड और श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड ने। इसके अलावा पिछले दिनों खबर यह आई थी कि बांग्लादेश और श्रीलंका ये भारत के समर्थन में है, जबकि नेपाल, अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड जो है ये किनके समर्थन में है? इनके समर्थन में, Pakistan के समर्थन में। तो चीजें ऐसी हैं निकलकर सामने आ रही है। टोटल छह टीमें जो है इस बार Asia cup में हिस्सा लेंगी। अब देखने वाली बात ये होगी कि आ, कैसे क्या कुछ होता है। अभी तक शेड्यूल भी निकलकर सामने नहीं आया है, लेकिन जो निर्णय है, जो डिसीजन है, वो बहुत ही जल्दी निकलकर सामने आने वाला है। शायद ये अंतिम टाइम में है, क्योंकि मैंने कल ही बताया था कि जो कुछ भी होना है वो 48 घंटे के भीतर में ही होना है और 48 घंटा लगभग में होने वाला है। अब Najam Sethi साहब और एसीसी यानी एशियन क्रिकेट काउंसिल जो है अपना पूरा फैसला सुनाने के लिए तैयार है। क्या कुछ होगा ये सब कुछ हम आपको बताएंगे अपडेट होने के बाद। धन्यवाद।